हाई अब्रिवन आप सब खैसे हैं i hope आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज की वीडियोस में हम बात करने वाले हैं कि YouTube पर वीडियो कैसे अपलोड करते हैं क्या कुछ करना सारा कुछ डिटेल करेंगे हैं वीडियोस में सुरू स लेकर आज तक बने रहना वीडियो को कहीं पर भी एक सेकेंड के लिए बिल्कुल भी सकिप मत करना गईस YouTube पर वीडियो अपलोट करने का तीन तरीका है जी हाँ गईस तीन तरीका क्या क्या तरीके पहला तरीका प्रेट शॉट्स अगर बनाना चाहते हैं तो आप शॉट्स पर जाकर यूटूब के लैबडरी music section को यूज़ करके अपनी sort videos को आप बना सकते हो, दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है guys की upload a video, अपनी phone से record की हुई videos को edit करके, अपने phone में जो भी आपने videos save करके, बना की रखिए, आप उसको upload कर सकते हो, तीसरा तरीका, तीसरा तरीका ये है कि आप YouTube पर live stream कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दू, यहाँ पर दो तरीके को channel भनाते ही मिल जाएंगे, तीसरा तरीका जो है live streaming का, वो आपको अभी नहीं मिल सकता, live streaming करने के लिए आपके channel पो है, 50 subscriber यानि 50 subscriber होने चाहिए, और आपका channel को 2 step verify होना चाहिए, इसके बाद आप live stream के लिए apply करेंगे, तो 24 गंटे के बाद आपका live stream YouTube enable कर देगा, उसके बाद आप भी live streaming कर सकते हो, अपने audience से, अपने subscriber से, आप जू चाहें बात कर सकते हो, यह game खेल सकते हो, any route कोई भी काम आप कर सकते हो, तो इसे तीनोत सरीकों को बताने के लिए हम च स्क्रीन पर, यहां पर आचुके हम अपनी phone की screen पर, यहां पर आपको अपना YouTube open करने ना कुछ इस तरीके से, प्लस वाले icon पर click करना, यहां से, यहां पर create a source पर click करना, आपको, यहां पर click करने के बाद, कुछ इस तरीके के counter effects मिलेगा आपको देखने के लिए, यहां पर आ add a sound पर click करेंगे आप, तो यह YouTube की music library, अपने recording, जो भी song चाहते हैं, आप वो choose कर सकते हैं, यहां से, आप जो भी song लेंगे, उसका copyright कभी भी नहीं आएगा, आपकी videos पर, तो यहां से आप record कर सकते हैं, अपनी videos को, यहां से zoom out भी कर सकते हैं, आप, जैसे चाहो, zoom भी कर सकते तो यहां पर right fire पर click कर देते हो, कि मुझे इतना ही बनाना है, आप लोगों को बताने के लिए for jumper, यहां कुछ इस तरीके का interface देखने को आपको मिलेगा, यहां पर music card पर click करके, आप songs को manage कर सकते हैं, फिर यहां पर हम वापस done पर click कर देंगे, बैक्चेंट की, यहां पर आ इस तरह आप डालेंगे, उसको manage कर सकते हैं, अपने videos को किस parts में दिखाना है, पूरी videos में नहीं दिखाना चाहते हैं, तो मत दिखा, यहां पर यह हो गया, इसको done कर देते हैं, यहां पर filter पर click कर लेते हैं, यहां पर आप जो भी चाहिए, यहां पर official filter है, यहां पर जैसा filter आप यूज कर सकते हैं, अपने recording, फिर next पर, मैं original कर लेता हूँ, यहां पर next पर click कर लेते हैं, next पर click करने के बाद, कुछ इस तरही के interface लेखने को मिलेगा, यहां पर आपको आपने title डालना, जो भी videos बना रहे हैं, उसके relative में आपको title देना है, इससे मैंने source बनाया, तो म click कर देंगे, लेकिन यहां पर एक चीज आप ध्यान रखना, वीडियो को कभी भी public मत करना, unless text पर, और इसको as पर ही मत करना, no पर करना, और यहां पर upload a video पर click कर देंगे, तो आपकी videos upload हो जाएगी, फिर हम आचुके हैं, अपने phone के screen पर, यहां पर हम बात करेंगे, अपनी फोन की गैलری के, जितने videos हो, वहां, वहां सारी videos हम यहां पर देख सकते हैं, वहां से एक select कर लिया, कुछ इस तरीके से, इसको चलाकर दिखाते हैं हम लोग, तो यहां पर देखिए, videos चल ले, तो इस तरीकी के videos आपको select कर लेने हैं, फिर यहां पर अपने videos को next पर click कर दे इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको डालना है जो भी टाइटल, मैं यहाँ पर ब्लॉग वीडियो बना रखता हूं, यहाँ पर लिखता हूं, मैं माई निव ब्लॉग, तो कुछ इस तरीके से आप अपना टाइटल लिख सकते हैं, और यह इस टा केसे, यहाँ से डिफ सिस्टिन बॉग कोले यहाँ पर आप डाल सकते हैं, और भी चीजचे आप अपने हिसाब से आड कर सेखते हो, यहाँ पर आपको हमेशा पॉब्लिक्स पर करके नहीं, हमेशा अनलेटिक्स पर करके ही वीडियोस डालनी हैं, और इसको यच पर मत करना, नो पकरना, इसके लिए मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है, नीचे डेस्विक्षन बास में मिल जाएगा, अपलोड पर किलिक कर देंगे, तो ये वीडियो अपलोड हो जाएगी, तो यहाँ पर थोड़ा इंटरनेट का इसू आ चुका है गाइस, तो यहाँ से, मैं ब अपलोड कर दें अपनी वीडियोज, अपलोड होने के बाद, यहाँ पर जाएगे, यहाँ पर जो भी वीडियोज आपने अपलोड कर देंगे, तो आपकी वीडियोज पब्लिक हो जाएगे, तो अपनी फोन की तीसरी सेटिंग्स को बताने वाले हैं, यूटुब पर तीस यहां पर गो टू लाइब पर क्लिक कर दें इसके लिए आपको 50 सब्सक्राइबर की जरूरत है और चैनल वेरिफाई होना चाहिए यहां पर आपको जो भी टाइटल देना अपने लाइव स्ट्रेम से लिलेटेड वो टाइटल यहां पर आप दे सकते हैं जैसे मैं यहां पर लिखते हैं कि मुझे बात चीत करनी है तो मैं लिख देता हूँ बात चीत ठीक है गाईस यहां पर लिखते हैं हम बात चीत चीत लिख दिया फिर यहां से आपको नीचे आ जाना है इसको पब्लिक कर देना क्योंकि हमें पब्लिक लाइब स्ट्रिम करना है इसको नो पर करन यहाँ पर more operational पर क्लिक करेंगे आप नीचे next के बगल में तो यहाँ पर schedule पर यह इसको on कर देंगे यहाँ से आप अपना live stream की date दे सकतो जिस तारिक को आपको live stream करनी हो select करके यहाँ से जिस date और time यहाँ से आप time select कर सकतो तो next पर यहाँ पर इसको select करने पाद आपको next पर click कर देना है जैसी next पर click कर देंगे यहाँ पर आप से कहेगा कि smile for a thumbnail आप smile करके एक thumbnail आपका यह कीश लेगा यहाँ pencil वाले icon पर click करके यहाँ से आपको sorry guys back हो गया यहाँ pencil वाले icon पर click करने के बाद अपलोड वीडियो पर click करना आपने जो भी जो भी thumbnail बनाया हो मैं यहाँ पर channel checking का बनाया था तो इसको आप लगा सकते हो यहाँ पर जुम करना है यहाँ पर save क्लिक कर देना यह लग चुका है हमारा thumbnail यहाँ पर go to live go to live पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका live stream यहाँ पर live हो जाओगे तो इस तरीके से net का issue है यहाँ पर हम live आ चुके हैं तो देख सकते हैं आप यहाँ पर live आ चुके हैं यहाँ पर आप जो भी बात करना चाहते हैं अपनी ओडिशन से बात कर सकते हैं यहाँ पर जो आइकन पर क्लिक करके live stream को आपको बहुत अच्छी लगी हूँ आप सभी को वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई हूँ अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को कर दो या लाइक और चैनल पर पहली बार आ है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना और वीडियो को शेयर जरूर करना पका शेयर करके ही जाना प मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में मज़ेदार टॉपिक और इंफॉमेटिक वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत